और महात्मा गांधी 1915 में भारत वापस लौटते हैं, लेकिन दक्षिण अफ्रीका में ही महात्मा गांधी की एक बार मुलाकात होती है गोपाल कृष्ण गोखले से। हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर PLUTUS IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, और इनके संदर्भ में मुझे शायद मतलब ये जो शब्द आपके सामने जो लिखे हुए हैं, मुझे नहीं लगता कि ये शब्द जो है शायद परिचय के मोहताज हैं, क्योंकि विश्व में दो ही विचारधाराएं आगे बढ़ी हैं, एक हिंसात्मक, दूसरी अहिंसात्मक। और इन दो विचारधाराओं से ही इस पूरे विश्व की सभ्यताएं, युद्ध, संस्कृति और आज वर्तमान तक यही विचारधाराएं प्रासंगिक, महत्वपूर्ण बनी हुई हैं। यहां मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं कि सदियों से, यानी प्राचीन काल से भी पहले, भारत में और पूरे विश्व में यदि विचारधाराओं में किसी को महत्व दिया गया है तो वो हिंसात्मक और अहिंसात्मक। और ये एक लाइन खींची गई है कि इन विचारधाराओं के आधार पर कौन आगे बढ़ा है और कौन कितना आगे तक बढ़ पाया है। क्या वो अहिंसात्मक विचारधारा को कायम रख पाया यदि कोई व्यक्ति अहिंसात्मक विचारधारा से आगे बढ़ा, या किसी व्यक्ति ने दोनों विचारधाराओं का समावेश करने का प्रयास किया, या फिर कोई केवल हिंसात्मक विचारधारा और हिंसा को उसने महत्वपूर्ण माना है। तो यहां मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, ये पूरा जो विश्व है, ये पूरी जो सभ्यता है, यहां पर एक लाइन खींची गई है, वो लाइन है हिंसात्मक और अहिंसात्मक विचारधारा। यहां पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि हम पूरे विश्व को देखें तो पूरे विश्व में जो अहिंसात्मक विचारधारा की ओर बढ़ने वाले सबसे महान व्यक्तित्व के रूप में एक नाम सामने आता है तो वो आपके सामने लिखा हुआ है महात्मा गांधी जी, अर्थात मोहनदास करमचंद गांधी जी। पूरे विश्व में यदि अहिंसात्मक विचारधारा को आगे बढ़ाने वाले कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी का नाम लिया जाए तो केवल उंगलियों पर गिने जा सकते हैं, इतनी कम पर्सनैलिटी है जो पूरे विश्व में अहिंसात्मक विचारधारा के लिए फेमस हुई। जैसे महात्मा गांधी, नेल्सन मंडेला, इसके अलावा मार्टिन, मार्टिन लूथर किंग, जिन्होंने बाइबल को सुधारने का प्रयास किया था, जिसे हम ओल्ड टेस्टामेंट न्यू टेस्टामेंट के रूप में जानते हैं। इसके बाद मदर टेरेसा को कौन जो है विस्मृत कर सकता है। ठीक इसी प्रकार विनोबा भावे, बाबा आमटे, यानी कितनी ही महान पर्सनैलिटियों का उल्लेख किया जाए भारत में और विश्व के संदर्भ में, तो बहुत कम लोग ही ऐसे मिलेंगे जो अपनी विचारधारा पे अडिग रहे। यहां पर महर्षि महर्षि अरविंद का भी नाम लिया जा सकता है, लेकिन वो एक अलग संदर्भ में। मैं आपसे ये बात कहने का प्रयास कर रहा था कि यदि हम पूरे विश्व का एक अवलोकन करें तो ये देखेंगे कि अहिंसात्मक विचारधारा में जो सबसे महान व्यक्तित्व हमें दिखाई देता है वो और कहीं नहीं, महात्मा गांधी का है। महात्मा गांधी में ऐसी क्या खास बात थी, और महात्मा गांधी से तुलना करते करते हम लोगों को कार्ल मार्क्स पे आज जाना है। कार्ल मार्क्स में ऐसी क्या खास बात थी कि आखिरकार गांधी जी और कार्ल मार्क्स की तुलना की जाती है। मार्क्स ने ऐसी कौन से सिद्धांत दे दिए कि इतिहास के पन्नों पे मार्क्स का भी नाम कहीं ना कहीं अमर हो गया। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद क्या था, ऐतिहासिक भौतिकवाद क्या था? मार्क्स के वो नारे, दुनिया के मजदूर एक हो जाओ, तुम्हारे पास पाने के लिए सब कुछ है, खोने के लिए कुछ भी नहीं है। कार्ल मार्क्स जिन्होंने एक वर्ग व्यवस्था के रूप में दो वर्गों को स्थापित कर दिया, पूंजीपति वर्ग, सर्वहारा वर्ग, बुर्जुआ। कार्ल मार्क्स जिन्होंने कहा कि क्रिया प्रतिक्रिया संघर्ष ये तो होना ही है। कार्ल मार्क्स की ऐसे कौन सी महत्वपूर्ण बातें थी कि इतिहास के पन्ने पर कार्ल मार्क्स को आज भी कहीं ना कहीं याद किया जाता है। समझने का प्रयास करेंगे इनको भी। ये भी एक महान व्यक्तित्व है। पूरे विश्व में कहीं ना कहीं इनकी विचारधारा का इतना प्रभाव रहा कि इनकी विचारधारा की सरकार, इनकी विचारधारा के आधार पर बनी हुई सरकारें आज भी हमें कुछ-कुछ लक्षण दिखाई दे जाते हैं अनेक देशों में, जैसे रूस, चीन और अन्य प्रकार के कई देश। तो बात की शुरुआत करते हैं महात्मा गांधी जी से, क्योंकि महात्मा गांधी हम सब लोग कहीं ना कहीं उनको एक प्रकार से राष्ट्रपिता, फादर ऑफ नेशन के रूप में मानते हैं। और महात्मा गांधी का भारत की राजनीति, केवल भारत की ही राजनीति नहीं, पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा एक प्रकार से सम्मान किया जाता है अहिंसात्मक विचारधारा के रूप में। जो उस विचारधारा पे चले लेकिन उस विचारधारा को छोड़ा नहीं, मरते दम तक उस विचारधारा पे अडिग रहे।
भारत में बात की जाए तो निश्चित रूप से एक महान व्यक्तित्व, एक महान चेहरा और एक महान पर्सनैलिटी के रूप में याद किया जाता है महात्मा गांधी को। ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है। फिर भी मैं इस बात की धृष्टता करने का प्रयास करूंगा कि शायद इनके बारे में दो शब्द अच्छे बोल पाऊं, क्योंकि ये जो पर्सनैलिटी हैं ये हमारे जैसे लोगों की बातों के मोहताज नहीं है। इनके लिए कोई परिचय, इनके लिए कोई एक प्रकार से किसी भी प्रकार की कितनी बातें की जाएं, ये जो है कमी ही रहेंगी। फिर भी एक छोटा सा प्रयास करके देखते हैं महात्मा गांधी के बारे में। तो बात करते हैं महात्मा गांधी के जन्म के बारे में। महात्मा गांधी का जन्म 1869 को गुजरात के पोरबंदर में हुआ। महात्मा गांधी के पिता राजकोट में दीवान के रूप में एक छोटे से पद पर कार्य करते थे। माता जिनका नाम पुतलीबाई था, और महात्मा गांधी की प्रारंभिक जो शिक्षा है वो वहीं गुजरात में हुई। उसके बाद महात्मा गांधी आगे की पढ़ाई करने के लिए विदेश गए और विदेश में जो है वो बैरिस्टर बन के लौटते हैं अठारह सौ इक्यानवे बानवे में। उसी के बाद महात्मा गांधी जो है वो दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के लिए दक्षिण अफ्रीका जाते हैं अठारह सौ बानवे तिरानवे में। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका जाते हैं तो वहां पर उनका सामना पहली बार जो है अंग्रेजों की कुछ नीतियों से होता है, और उसी में ही एक नीति थी जिसे कहा जाता है एपार्थाइड, रंग भेद नीति। महात्मा गांधी इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते थे, लेकिन उनके जीवन में एक घटना ही ऐसी घट गई कि उस घटना को टर्निंग पॉइंट के रूप में भी कहीं ना कहीं माना जाता है। क्या थी वो घटना? एक रेलवे स्टेशन था मारिट्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में। उस रेलवे स्टेशन पे महात्मा गांधी गलती से प्रथम श्रेणी के डब्बे में चढ़ गए और दक्षिण अफ्रीका में यह नियम था कि कोई भी जो गोरा नहीं है, जिसका रंग काला है, जो गोरा नहीं है, वो प्रथम श्रेणी के डब्बे में सफर नहीं कर सकता है। महात्मा गांधी को ये बात की जानकारी नहीं थी। महात्मा गांधी प्रथम श्रेणी के डब्बे में कहीं ना कहीं चढ़ जाते हैं और कोई गोरा अंग्रेज उनको देख लेता है। देखने के बाद वो अंग्रेज महात्मा गांधी को धक्के मारकर भद्दी भद्दी गालियां देते हुए ट्रेन के डब्बे से नीचे उतार देता है। महात्मा गांधी ने इस अपमान को अपने जीवन में कहीं ना कहीं एक टर्निंग पॉइंट के रूप में भी देखा है, स्वीकार किया है। महात्मा गांधी ये सोचते हैं कि यदि मेरा रंग उस ईश्वर की कृपा से थोड़ा सा गोरा नहीं हुआ तो इसमें मेरी क्या गलती है।
इसमें मैं क्यों अपने आप को दोषी महसूस करूं और इस नियम के अनुसार इस बात को सिद्ध कर दूं कि मैं थोड़ा सा गोरा नहीं हूं तो मेरे लिए कानून कुछ अलग होंगे, गोरों के लिए कुछ कानून अलग होंगे। इसी बात को लेकर महात्मा गांधी एक बार फिर जो है वो दक्षिण अफ्रीका में आगे बढ़ते हैं। और दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी के जो प्रेरणा स्रोत थे उनमें दो व्यक्तियों का नाम विशेष रूप में आप याद रखेंगे। एक का नाम है लियो टॉल्स्टॉय, दूसरे का नाम है रॉस्किन। इनके विचारों का महात्मा गांधी के जीवन के ऊपर सबसे ज्यादा प्रभाव रहा है जब वो अपनी राजनीतिक जीवन शुरू कर रहे हैं। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी के द्वारा नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की जाती है। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी के द्वारा फिनिक्स आश्रम की स्थापना की जाती है। और वो मजदूर जो कहीं ना कहीं दूसरे देशों से, भारत जैसे अन्य देशों से आकर दक्षिण अफ्रीका में मेहनत मजदूरी करते थे, उनके अधिकारों के लिए महात्मा गांधी जी ने मांग उठाई। और धीरे-धीरे ये संघर्ष की जो परंपरा है उसमें महात्मा गांधी ने बहुत कुछ बातें सीखने का प्रयास किया, जो अपने जो है आत्मकथा में लिखते हैं कि मेरे जीवन में लियो टॉल्स्टॉय और रास्किन का एक बहुत बड़ा महत्व रहा है। दक्षिण अफ्रीका में धीरे-धीरे मजदूर, गांधी जी मजदूरों की मांगों को लेकर जो है और आगे बढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं दक्षिण अफ्रीकी जो सरकार थी उन्हें महात्मा गांधी की बहुत सी मांगों को मानना पड़ा, स्वीकार करना पड़ा। महात्मा गांधी का ये एक अनुभव था जिसमें उन्होंने इस बात को स्वीकार किया कि यदि सत्य की राह पर कोई भी व्यक्ति अडिग रहे तो उसे कोई झुका नहीं सकता। महात्मा गांधी अब दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौटने की बारी आती है और महात्मा गांधी 1915 में भारत वापस लौटते हैं, लेकिन दक्षिण अफ्रीका में ही महात्मा गांधी की एक बार मुलाकात होती है गोपाल कृष्ण गोखले से। महात्मा गांधी 1915 में जब भारत लौटते हैं तो गोपाल कृष्ण गोखले उनके राजनीतिक गुरु बनते हैं। महात्मा गांधी अपना राजनीतिक जो गुरु हैं वो गोपाल कृष्ण गोखले को स्वीकार करते हैं और गोखले के ही आदेशानुसार या गोखले की ही प्रेरणा के अनुसार महात्मा गांधी ये प्रयास करते हैं कि पहले भारत को समझा जाए, पहले भारत को घूमा जाए, पहले भारत के नाना प्रकार के सांस्कृतिक वैविध्य को एक प्रकार से समझने का प्रयास किया जाए। महात्मा गांधी गोखले के ही एक प्रकार से प्रयासों से या उनके ही निर्देशों पर महात्मा गांधी भारत में सक्रिय राजनीति में धीरे-धीरे अपने कदम आगे बढ़ाते हैं। और समय आ जाता है 1917 का और महात्मा गांधी यहाँ पर भारत में एक पहला आंदोलन स्टार्ट करते हैं जिसे चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। चंपारण सत्याग्रह, इसके बारे में डिटेल में जब हम लोग इतिहास में कभी चर्चा करेंगे तो पढ़ेंगे। आप बस इतना समझिए कि नील जो किसान जिन्हें नीलाह कहा जाता था, उन्हें तीन कटिया पद्धति के माध्यम से अपने ज़मीन की 20 कट्ठे में से 30 तीन कट्ठे भूमि पर नील की खेती करना पड़ता था। इससे बहुत सारे नुकसान होते थे, ज़मीन बंजर इत्यादि हो जाती थी। तो ये समस्या को जब राजकुमार शुक्ल ने महात्मा गांधी तक पहुंचाया, और इसके पीछे भी एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है कि राजकुमार शुक्ल जो है महात्मा गांधी से मिलने लखनऊ गए, राजकुमार शुक्ल जो है महात्मा गांधी से मिलने कलकत्ता तक चले गए, राजकुमार शुक्ल महात्मा गांधी से यानी बहुत प्रयास किए, लेकिन अंत में महात्मा गांधी ये लिखते हैं कि मैंने राजकुमार शुक्ल जैसा ऐसा महान व्यक्तित्व नहीं देखा कि इनके प्रयासों से आखिरकार मुझे हाँ करनी ही पड़ी चंपारण जाने के लिए। महात्मा गांधी चंपारण जाते हैं, अंग्रेज जो है उनको गिरफ्तार भी करते हैं और पहला अपने जीवन का सत्याग्रह महात्मा गांधी करते हैं। उसके बाद अगला जो आंदोलन होता है महात्मा गांधी जी के द्वारा खेड़ा सत्याग्रह, गुजरात में फसलें नष्ट हो जाना अधिक वर्षा के कारण। और उसके बाद अगला जो आंदोलन होता है अहमदाबाद मिल आंदोलन। अहमदाबाद मिल आंदोलन में महात्मा गांधी पहली बार भूख हड़ताल करते हैं। उसके बाद महात्मा गांधी के जीवन का जो पहला बड़ा अखिल भारतीय आंदोलन रहता है उसका नाम था असहयोग आंदोलन, 1 अगस्त 1920। महात्मा गांधी का यह आंदोलन एक अखिल भारतीय आंदोलन था और इसके बाद महात्मा गांधी पूरे भारत में एक चिर परिचित नेता के रूप में स्थापित हो गए। उसके बाद महात्मा गांधी सक्रिय राजनीति में आगे बढ़ते हैं और उनका एक बड़ा आंदोलन जिसे माना जाता है सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930। उसके बाद महात्मा गांधी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग भी लेते हैं और सविनय अवज्ञा आंदोलन एक बार फिर होता है 1932 को। उसके बाद जो महात्मा गांधी हैं वो सक्रिय राजनीति से थोड़ा सा दूर हो जाते हैं, यानी 1932, 1932 से लेकर 1938 तक, 1938 तक जो महात्मा गांधी थे वो सक्रिय राजनीति से दूर हो जाते हैं और किन कार्यों में लग जाते हैं? समाज सेवा, हरिजन उत्थान, दलित उत्थान, छुआछूत को दूर करना, अस्पृश्यता को दूर करना, समाज की सेवा करना। महात्मा गांधी जो है कहते हैं कि ये जो कालखंड था ये मेरे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण कालखंडों में से एक था, 1932 से लेकर 1938 तक। और इस पर उन्होंने कई सारी पत्र पत्रिकाओं में हरिजन दलित उत्थान के बारे में ऐसे ऐसे विचार लिखे जो आज भी कहीं ना कहीं प्रासंगिक है। इसके बाद महात्मा गांधी के जीवन का अंतिम बड़ा आंदोलन रहता है भारत छोड़ो आंदोलन 1942। और उसके बाद हम सब लोग जानते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन ये चरम परिणति थी महात्मा गांधी के जीवन में, जिसमें महात्मा गांधी ने अप्रत्यक्ष रूप से ये कह दिया, अंग्रेज मैं भारत की आज़ादी से कम कुछ नहीं लूंगा, करो या फिर मरो। यानी यदि ये आंदोलन थोड़ा बहुत हिंसात्मक भी हो जाए तो महात्मा गांधी जो है इसकी मौन स्वीकृति देते हैं, लेकिन वो भी कुछ परिस्थितियों में सिद्धांतों के साथ अवहेलना नहीं करके।
भारत छोड़ो आंदोलन देश की आज़ादी का अंतिम परिणति, अंतिम जो है वो एक महत्वपूर्ण आंदोलन था और उसके बाद देश आज़ाद हो गया। वही देश आज़ाद होता है तो हमारी एक आंख में खुशी का आंसू था तो दूसरी आंख में कहीं ना कहीं गम का आंसू था, क्योंकि देश का विभाजन हो चुका था। बांग्लादेश जिसे आज हम पूर्वी पाकिस्तान कहते हैं और पश्चिमी पाकिस्तान जिसे आज हम पाकिस्तान कहते हैं, भारत के दो टुकड़े हो चुके थे। ऐसी स्थिति में महात्मा गांधी जो है वो बहुत सारी बातें हैं, उनको हम लोग फिर से कभी चर्चा करेंगे। और फिर महात्मा गांधी जो है 1948 में दिल्ली में एक प्रार्थना सभा में जा रहे थे तो नाथूराम गोडसे के द्वारा उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। उनके मुख से अंतिम दो शब्द निकले, हे राम। और भारत की ये जो महान विभूति है, ये कहीं ना कहीं परलोक या फिर ईश्वर के चरणों में जाकर समा गई। महात्मा गांधी ने ऐसी कौन सी बातें कही जिसकी तुलना हम कार्ल मार्क्स से कर सकते हैं? तो महात्मा गांधी के कुछ शब्द थे। एक शब्द था उनका सत्य। सत्य को महात्मा गांधी कहते हैं कि सत्य क्या है? सत्य वो है जो अंतरात्मा से निकली हुई आवाज है, और जो आवाज अंतरात्मा से निकलेगी वो आवाज कभी गलत नहीं होती है। ये महात्मा गांधी ने सत्य की परिभाषा दी। महात्मा गांधी अहिंसा को समझाने का प्रयास करते हैं। अहिंसा क्या है? अहिंसा वो है जो मन कर्म वचन के अनुसार किसी को भी कष्ट दुख ना पहुंचाया जाए, किसी को भी नुकसान ना पहुंचाया जाए। मन कर्म वचन के अनुसार किसी को भी नुकसान ना पहुंचाया जाए, इसे अहिंसा कहते हैं। यहां तक महात्मा गांधी रुकते नहीं है, वो ये कहते हैं इससे एक कदम और कि मानसिक रूप से, काल्पनिक रूप से भी किसी के बारे में गलत नहीं सोचना चाहिए, यानी मानसिक हिंसा भी नहीं करना चाहिए, यानी स्वप्न में भी किसी के बारे में गलत नहीं सोचना चाहिए। सोचिए आप अहिंसा के किस लेवल पे महात्मा गांधी बात करते हैं। तो महात्मा गांधी सत्य की परिभाषा देते हैं। सत्य क्या है? सत्य वो है जो अंतर्मन की आवाज है, अंतरात्मा की आवाज है। अहिंसा के बारे में महात्मा गांधी क्या कहते हैं? अहिंसा मन कर्म वचन के अनुसार किसी का भी अहित नुकसान नहीं करना। इसके अलावा यह भी कहते हैं मानसिक हिंसा भी नहीं करनी है। और इन दोनों को जब मिला लेते हैं तो एक शब्द बन जाता है जिसका नाम है सत्याग्रह। क्या नाम है उस शब्द का? सत्याग्रह। तो महात्मा गांधी इन दोनों को मिलाकर एक शब्द की चर्चा करते हैं जिसे सत्याग्रह कहा जाता है। यदि इस सत्याग्रह का थोड़ा सा संधि विच्छेद किया जाए तो और इसका अर्थ निकाला जाए तो होगा सत्य धन आग्रह। यहां पर इसका अर्थ निकाला जाए तो सत्य के लिए किया गया आग्रह, सत्य के लिए किया गया आग्रह।
सत्य के लिए किया गया आग्रह, सत्य के लिए किया गया आग्रह। अब महात्मा गांधी ये कहते हैं कि सत्य जो है उस मार्ग पे चलना है। सत्य क्या है? अपने अंतरात्मा की आवाज। आग्रह का मतलब महात्मा गांधी कहते हैं कि उस सत्य पे अडिग रहना, उस सत्य पे डटे रहना। तो यहां पर आग्रह का क्या मतलब है? आग्रह का मतलब है उस सत्य पर अडिग रहना। और सत्य का मतलब क्या है? अंतरात्मा की आवाज। तो सत्याग्रह जो महात्मा गांधी का पहला हुआ था चंपारण सत्याग्रह में, उसमें महात्मा गांधी इस प्रकार से सत्याग्रह को परिभाषित करते हैं। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह के बारे में कहा, महात्मा गांधी ने सत्य के बारे में कहा, अहिंसा के बारे में कहा। अब महात्मा गांधी एक महत्वपूर्ण अपना कंसेप्ट लेके आते हैं, इसका नाम है सर्वोदय समाज। सर्वोदय समाज, सर्वोदय जिसका अर्थ होता है सबका कल्याण। विनोबा भावे ने भी इसको बड़ी अच्छी तरीके से परिभाषित करने का प्रयास किया है। सर्वोदय का मतलब होता है अर्थात सबका कल्याण। और वो ये कहते हैं सर्वोदय का मतलब ये होता है कि व्यक्ति के हित में ही समाज का हित होगा। और यहां पर वो सर्वोदय की भावना में पारस्परिक हित की बात करते हैं। पारस्परिक हित की बात करते हैं यानी सभी लोग आपस में समन्वय और सहयोग के अनुसार कार्य करेंगे तो निश्चित रूप से एक सर्वोदय समाज की जो है कल्पना साकार होगी। महात्मा गांधी ने राम राज्य की भी संकल्पना दी, सर्वोदय समाज की भी संकल्पना दी। इसके अलावा महात्मा गांधी का एक महत्वपूर्ण सिद्धांत था ट्रस्टीशिप का सिद्धांत, न्यासी का सिद्धांत। ट्रस्टीशिप के सिद्धांत में महात्मा गांधी ये कहते हैं कि जो पूंजीपतियों ने अतिरिक्त पूंजी कमा रखी है, इकट्ठी कर रखी है, वो अतिरिक्त पूंजी उनके कौशल का परिणाम है और वो अतिरिक्त पूंजी पर अधिकार होना चाहिए समाज का। और यहीं पर महात्मा गांधी कार्ल मार्क्स से कुछ अलग हो जाते हैं और इसीलिए मैं कार्ल मार्क्स को महात्मा गांधी जी के साथ जो है एक प्रकार से तुलना के रूप में लेके आया था। तो कार्ल मार्क्स ये कहते हैं कि जो पूंजी पूंजीपति ने एकत्रित की है वो मजदूरों के शोषण का परिणाम है, वो श्रमिकों के शोषण का परिणाम है। गांधी जी कहते हैं ऐसा नहीं है भैया, ऐसा नहीं है। जो पूंजी पूंजीपति ने प्राप्त की है, यानी उसने फैक्ट्री लगाई, उसने जमीन खरीदी, उसने लोहे के उपकरण लगाए और उसने मजदूरों को मजदूरी दी, उससे जो प्रोडक्ट उत्पाद बना उस उत्पाद को बाजार में जाकर बेचा, उससे जो मुनाफा प्राप्त हुआ तो उस मुनाफे पे किसका अधिकार होगा? महात्मा गांधी कहते हैं नो डाउट पूंजीपति का होगा। लेकिन महात्मा गांधी यह भी कहते हैं कि ये जो पूंजी है इस पूंजी को गलत नहीं मानना चाहिए, ये पूंजी जो है वो पूंजीपति के कौशल, स्किल का परिणाम है। मार्क्स कहते हैं नहीं गांधी जी ऐसा नहीं है। कार्ल मार्क्स कहते हैं जमीन किसकी है? राष्ट्र की।
संसाधन किसके हैं? राष्ट्र के। और जो श्रम है उसको कम या ज्यादा नहीं आंका जा सकता। तो जो उत्पाद, जो प्रोडक्ट उस फैक्ट्री से निर्मित होगा, उस पे जो लाभ प्राप्त होगा उस पर सबका अधिकार होगा। मार्क्स जो है यहां से गांधी जी से अलग हो जाते हैं। कार्ल मार्क्स कहते हैं कि यदि पूंजीपति शोषण नहीं करेगा मजदूरों का, तो वो पूंजीपति अतिरिक्त धन कमा ही नहीं पाएगा। महात्मा गांधी कहते हैं कि पूंजीपति के द्वारा अतिरिक्त धन जो कमाया गया है वो कहीं ना कहीं कौशल, स्किल का परिणाम है, वो पूंजीपति के कौशल और स्किल का परिणाम है। महात्मा गांधी कहते हैं कि ये जो अतिरिक्त पूंजी है, ये जो अतिरिक्त धन है, जो पूंजीपति जो अपनी आवश्यकता पूरी करने के बाद जो अतिरिक्त धन उसके पास बचता है उसे समाज में बांट देना चाहिए। इसी को कहा न्यासी सिद्धांत, इसी को कहा और एक कदम आके सर्वोदय। सर्वोदय में महात्मा गांधी क्या कह रहे हैं? व्यक्ति के हित में समाज का हित। व्यक्ति के हित में समाज का हित कैसे होगा? जब सभी लोग आपस में सहयोग करेंगे। सहयोग करेंगे मतलब कोई गरीब है, कोई फकीर है, कोई दिव्यांग है, कोई विकलांग है, कोई निराश्रित है, तो उसकी मदद के लिए समाज को आगे आना ही पड़ेगा। यदि समाज आगे नहीं आएगा तो कौन आगे आएगा? महात्मा गांधी का सिद्धांत कितना प्रासंगिक है, कितनी जो है महत्वपूर्ण बात कहते हैं। और एक प्रकार से सरकार और सारी चीजों को यदि किनारे भी रख दो तो आज भी तो हम जब समाज में जाते हैं, आदिवासियों के समाज में जाते हैं, जनजातियों के समाज में जाते हैं या अन्य किसी समाज में जाते हैं, तो देखते हैं समाज ही अपने जो पीढ़ी आने वाले जो लोग हैं, अपने समाज के जो लोग हैं, उनकी आने वाली जो पीढ़ियां जो हैं, उसके लिए जो समाज है वो कई प्रकार से सहायता इत्यादि प्रदान करता है। कई प्रकार के समाज में देख लो आप, मैं उदाहरण देने की मुझे आवश्यकता नहीं है, यानी आप जनजातियों के समाज में देख लो, जैन समाज में देख लो, सिंधी समाज में देख लो, कहीं ना कहीं ये समाज में एक प्रकार से पारस्परिक हित निरंतर चलता रहता है। और भी बहुत सारे समाज हैं, यानी मैं जिनका नाम नहीं ले रहा हूं तो ऐसा नहीं है कि उनके बीच में पारस्परिक हित नहीं है, उनके बीच में भी पारस्परिक हित है। महात्मा गांधी ये बात कहने का प्रयास करते हैं कि जो कार्ल मार्क्स हैं, वो कार्ल मार्क्स जो हैं, इनके द्वारा जो दी गई विचारधारा थी कि पूंजीपति यदि अतिरिक्त धन कमा रहा है तो वो मजदूरों के शोषण पर आधारित है। गांधी जी ये कह रहे हैं नहीं, पूंजीपति के द्वारा जो अतिरिक्त धन कमाया जा रहा है वो पूंजीपति के स्किल, कौशल का परिणाम है। दूसरी बात क्या याद रखनी है? दूसरी बात याद, याद रखनी है कि मार्क्स कहते हैं दो वर्ग हैं जिसे गांधी जी नहीं मानते हैं। एक वर्ग है कौन?
सर्वहारा वर्ग, जिसे हम कहते हैं बुर्जुआ वर्ग, और दूसरा वर्ग कौन सा है? पूंजीपति वर्ग। तो यानी एक वर्ग जो है जो सबसे इसे ऊपर माना गया है पूंजीपति वर्ग, दूसरा वर्ग जो है सर्वहारा वर्ग। इन दोनों में सामंजस्य हो ही नहीं सकता। सामंजस्य क्यों नहीं हो सकता? मार्क्स इसको समझाने का प्रयास करते हैं, क्योंकि दोनों के हित, विशेषकर पूंजीपति के हित जो है वो दोनों के हित विपरीत है। यदि पूंजीपति मजदूरों का शोषण नहीं करेगा तो अतिरिक्त पूंजी प्राप्त नहीं होगी, इसलिए इन दोनों में समन्वय समानता हो ही नहीं सकती। तो मार्क्स कहते हैं भाई समाधान कैसे निकाला जाएगा? लोग पूछते हैं समाधान कैसे निकाला जाएगा, तो कार्ल मार्क्स कहते हैं इसका समाधान का एक ही उपाय है, वर्ग संघर्ष। ठीक है, क्लास क्लैश, वर्ग संघर्ष होगा, अर्थात पूंजीपति वर्ग जो है वो कोई भी अपनी इच्छा से पूंजी नहीं देगा, तो क्या करना पड़ेगा? संघर्ष करना पड़ेगा। संघर्ष करना पड़ेगा। कार्ल मार्क्स कहते हैं दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है लेकिन पाने के लिए सब कुछ है। और फिर मार्क्स कहीं ना कहीं यहां पर हिंसा को अप्रत्यक्ष रूप से एक प्रकार से वैधता दे देते हैं, पर गांधी जी कहते हैं नहीं, हिंसा को किसी भी आधार पर वैध नहीं ठहराया जाएगा। यदि हिंसा को वैध ठहराया जाएगा तो कहीं ना कहीं नक्सलवाद को भी वैध ठहराया दिया जाएगा, क्योंकि नक्सलवाड़ी से जो नक्सलवाद आंदोलन निकला था उसमें भी तो ये कहा गया कि जो जमींदारों के पास बहुत बड़ी-बड़ी जमीनें हैं, जो बहुत बड़ी-बड़ी पूंजी है, इनको मारो और समानता, इक्वालिटी लाने का प्रयास करो। तो क्या हिंसा के माध्यम से इक्वालिटी और समानता लाने का प्रयास किया जाएगा तो उसे किसी भी स्वस्थ लोकतंत्र के लिए जायज ठहराया जा सकता है? गांधी जी यहां पर यही बात तो कहने का प्रयास कर रहे हैं कि हिंसा नहीं हो सकती। यदि मान लीजिए पूंजीपतियों ने शोषण भी किया है, अतिरिक्त धन कमाया भी है, तो फिर हमें एक ही मार्ग पे चलना पड़ेगा, वो मार्ग है हृदय परिवर्तन। अहिंसा में, अहिंसा की विचारधारा में महात्मा गांधी कहते हैं आत्मपीड़ांतक, और आत्मपीड़ांतक में महात्मा गांधी ये कहते हैं निष्क्रिय प्रतिरोध तक विरोध करना है, जब तक कि सामने वाले का हृदय परिवर्तन नहीं हो जाता, और जब तक कि सामने वाले का हृदय परिवर्तन नहीं हो जाता तब तक अपनी मांग अपने सत्य पर अडिग रहना है। पर महात्मा गांधी यहां पर दो लिमिटेशन, यानी ये कहते हैं कि अहिंसा का मार्ग जो है हमेशा अहिंसा के मार्ग पर चलना चाहिए, ऐसा नहीं है। यहां पर दो लिमिटेशन भी महात्मा गांधी कह देते हैं। एक लिमिटेशन महात्मा गांधी कहते हैं यदि आत्मरक्षा के लिए, यानी जब निष्क्रिय प्रतिरोध जो है वो पूर्णतः असफल हो पा रहा है, अब यदि जान पर ही बाजी आ रही है तो आत्मरक्षा के लिए कहीं ना कहीं हथियार उठाया जा सकता है। दूसरी बात, राष्ट्र की रक्षा के लिए भी कहीं ना कहीं हथियार और युद्ध जो है वो किया जा सकता है। लेकिन महात्मा गांधी कहते हैं वो अंतिम रास्ता है। मूलभूत उनका सिद्धांत क्या है? मूलभूत उनका सिद्धांत यह है कि किसी भी प्रकार से हिंसा का इस्तेमाल नहीं करना है। हिंसा जो है वो नहीं की जा सकती है और अपने सिद्धांत में वो अडिग रह के दिखाते हैं। फिर महात्मा गांधी अपने स्वराज, अपने जो सर्वोदय, अपनी स्वराज और अपने ट्रस्टीशिप के सिद्धांत के अनुसार महात्मा गांधी एक व्यवस्था लाके कहते हैं, यानी महात्मा गांधी जो है वो ग्रामीण अर्थव्यवस्था पे सबसे ज्यादा जोर देते हैं। वो शिक्षा पर कहीं ना कहीं जो सात वर्ष के जो बच्चे हैं उनके लिए कहीं ना कहीं एक प्रकार से स्वावलंबी, स्वावलंबनपूर्ण जो है रोजगारपूर्ण शिक्षा की बात करते हैं। महिलाओं के लिए ललित कला और अन्य कलाओं से संबंधित शिक्षा की बात करते हैं। प्रौढ़ों के लिए राजनीतिक शिक्षा की बात करते हैं। महात्मा गांधी यहाँ रुकते नहीं है, वर्धा योजना में बहुत सारी बातें करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर महात्मा गांधी ये कहते हैं कि यदि वर्ग संघर्ष, यानी यहाँ महात्मा गांधी कार्ल मार्क्स के इससे यहाँ से फिर जो है डिफरेंस हो जाते हैं। महात्मा गांधी कहते हैं ये दो वर्गों को ही स्वीकार करना समाज में ठीक नहीं है। यानी कार्ल मार्क्स कोई भी थ्योरी अपनी कहने, किसके कहने का प्रयास करते हैं, एक तो पूंजीपति वर्ग, दूसरा सर्वहारा वर्ग। महात्मा गांधी कहते हैं नहीं, इन्हीं दो वर्गों को माना जाए ये ठीक नहीं है। अब धर्म पे आ जाए तो धर्म कार्ल मार्क्स कहते हैं धर्म के बारे में कि धर्म अफीम के समान है। कार्ल मार्क्स कहते हैं धर्म अफीम के समान है, धर्म से बुरी चीज कोई नहीं है। यह धर्म जो है मनुष्य के शोषण का पूर्णतः परिणाम है। ये इस विचारधारा ने लोगों को हिला दिया। ये विचारधारा ऐसी थी जिसने पूरे विश्व जगत में जो है एक प्रकार से इसे कह सकते हैं कि बहुत सारी जो है प्लस माइनस बहुत सारी कोई बात होगी और डिटेल में कभी विस्तार में चर्चा करेंगे इस पे। लेकिन गांधी जी कहते हैं धर्म विहीन राजनीति तो सोचा भी नहीं जा सकता है। यहां धर्म विहीन राजनीति की बात कह रहे हैं, वो फन फैलाए सर्प के समान है। और महात्मा गांधी यहां धर्म की जब बात कर रहे हैं कि राजनीति धर्म से अलग की ही नहीं जा सकती, तो यहां धर्म का मतलब नैतिकतापूर्ण बातें, अच्छी बातें। कार्ल मार्क्स कहते हैं भैया धर्म तो दूर दूर तक, धर्म तो सिर्फ जो है किसी व्यक्ति को गुलाम बनाने का तरीका है, धर्म तो एक प्रकार से मीठा जहर है, धर्म तो एक प्रकार से अफीम के समान है, यानी वो व्यक्ति जो है उसमें प्रतिरोध करने की क्षमता नहीं बचेगी। तो यहां कार्ल मार्क्स जो है गांधी जी से फिर कहीं ना कहीं एक प्रकार से अलग हो जाते हैं विचारधारा के रूप में। यदि कार्ल मार्क्स की विचारधारा को और आगे बढ़ाया जाए तो वो कहते हैं संघर्ष जरूरी है। गांधी जी कहते हैं संघर्ष जरूरी है, लेकिन वो संघर्ष सत्याग्रह के रास्ते पे होगा। गांधी जी कहते हैं उस सत्याग्रह, उस संघर्ष में अहिंसा होगी। और गांधी जी अब अपना मॉडल देते हैं, अपनी जो विचारधारा देते हैं, वो कहते हैं ग्रामीण अर्थव्यवस्था, यानी ग्रामीण स्तर पे स्वावलंबन लाया जाए। और आज हम कहीं ना कहीं वहीं पर लौट के आ रहे हैं कि अब जो है छोटा किसान, छोटा मजदूर अपने क्षेत्र से उत्तर भारत या दक्षिण भारत में मजदूरी करने के लिए जाने से बच रहा है, क्योंकि सरकार जो है उनको महीने का राशन, महीने की योजनाएं उपलब्ध करा रही है। गांधी जी की ये, गांधी जी ने तो ये बात बहुत पहले कह दी थी कि ग्रामीण स्तर पर स्वावलंबन, और गांधी जी जो भी बात कहते थे वो बात करके दिखाते थे। गांधी जी की ये आदत रही है। तो गांधी जी ये कहते हैं कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था और स्वावलंबन, तो उन्होंने कहा व्यक्ति को प्रकृति का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। महात्मा गांधी भारी औद्योगिकरण के विरोधी थे, लेकिन औद्योगिकरण के विरोधी नहीं थे, भारी औद्योगिकरण के विरोधी थे। नेहरू जो है वो भारी औद्योगिकरण को स्वीकार करते थे, नेहरू जो है वैज्ञानिक समाजवाद को स्वीकार करते थे। गांधी जी जो है वो ये कहते हैं कि जितनी आपकी जरूरत है उसके अनुसार जो है आप प्रकृति का दोहन करो। ये महात्मा गांधी का कितना शानदार वाक्य है। और महात्मा गांधी का जो आश्रम है, जैसे हम साबरमती आश्रम कहते हैं, जहां पर कितने ही विदेशी आते हैं नरेंद्र मोदी जी के साथ वहां फोटो खिंचवाने चले जाते हैं। वो साबरमती आश्रम जो है एक प्रकार से मंदिर है अहिंसा का, वो एक प्रकार से सांस्कृतिक मंदिर है साबरमती आश्रम। और साबरमती आश्रम में महात्मा गांधी ने ये करके दिखाया कि वो सुबह से शाम तक चरखा काटते थे सूत, और उससे बना हुआ जो कपड़ा है वो अपने कंधों पर पहनते थे। महात्मा गांधी ने कहा मेरी जरूरत, मेरे लिए सिर्फ दो कपड़े चाहिए, दो लत्ते चाहिए, तो वो जो है उन्होंने अपने चरखे से उस कपड़े को बुन लिया। महात्मा गांधी के जो बिलोंगिंगनेस, जो उनके द्वारा इस्तेमाल किए गए जो अन्य बर्तन इत्यादि है वो साबरमती आश्रम में रखे हुए हैं, उसमें एक कटोरा भी है। तो महात्मा गांधी के बारे में यह कहा जाता है कि महात्मा गांधी का जो जीवन था वो पूरी तरीके से सीखने योग्य है। यानी महात्मा गांधी शाम को मतलब एक प्रकार से जो कह, कह सकते हैं कि उसमें ही खाना खाते थे, थोड़ा सा दूध, थोड़ा सा गुड़ और रोटी। ये कहा गया है महात्मा गांधी के बारे में। इसलिए ये बात मैं आपसे कह रहा हूं कि महात्मा गांधी का जीवन कितना सरल था, यानी तामसिक प्रवृत्तियों से दूर रहते थे। और शाम के समय, समय भी जब वो भोजन इत्यादि करते थे तो इस प्रकार उनके जीवन से सीख मिल सकती है हम लोगों को। और तीसरी बात जैसे कहना बहुत ही जरूरी है कि महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग, उनकी एक और महत्वपूर्ण पुस्तक थी हिंद स्वराज, जिसमें महात्मा गांधी ये कहते हैं, महात्मा गांधी कहते हैं मेरे जीवन में सबसे ज्यादा प्रभाव मेरी मां का रहा है। महात्मा गांधी कहते हैं मैंने अपनी मां से ही भगवत गीता और अन्य प्रकार की धार्मिक बातें सीखी हैं, और यही कारण है कि महात्मा गांधी जो है वो वर्ण व्यवस्था को अस्वीकार नहीं करते हैं। अंबेडकर, बाबा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के साथ उनका इस बात पर क्या रहा है, मतभेद रहा है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने वर्ण व्यवस्था को खारिज कर दिया। महात्मा गांधी कहते हैं जो प्रारंभिक स्तर पर वर्ण व्यवस्था थी वो व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था खराब नहीं थी, उसमें कार्य के अनुसार हर व्यक्ति को बांटा गया था।
यानी वो कर्म के हिसाब से था, वो जन्म के हिसाब से नहीं था। जन्म के हिसाब से वो व्यवस्था बाद में बिगड़ी। और महात्मा गांधी कहते हैं कि धर्म जो है वो बहुत जरूरी है व्यक्ति के अपने जीवन के लिए भी और सामाजिक जीवन के लिए भी और राजनीतिक जीवन के लिए भी। महात्मा गांधी यहां रुकते नहीं है। महात्मा गांधी ये कहते हैं मेरी मां के बाद जो दूसरे मेरे महत्वपूर्ण जो शिक्षक जिनका मेरे जीवन पर प्रभाव रहा है वो है मेरे स्कूल के मास्टर। और महात्मा गांधी इसके लिए एक उदाहरण देते हैं कि जब स्कूल में एक मास्टर ने महात्मा गांधी को देखा कि इस बालक को कुछ आ नहीं रहा है, तो वो कहते हैं बगल वाले से नकल कर ले बेटा। तो महात्मा गांधी उस समय इतने अडिग थे सत्य पे कि मास्टर के कहने के बावजूद भी उन्होंने नकल नहीं की। तो ये मैं आपसे बात कहना चाह रहा हूं कि महात्मा गांधी ने दूसरी बात कही है कि भाई मेरे जीवन में दूसरा सबसे बड़ा प्रभाव किसका रहा है, जो है मेरे स्कूल के शिक्षक का। तो उन्होंने माँ के बारे में अपनी बात कही और शिक्षक के बारे में बात कही। इसके अलावा लियो टॉलस्टॉय, रॉस्किन, इसके बारे में मैं आपसे पहले कर, चर्चा कर चुका हूं। इसके अलावा महात्मा गांधी ने भारतीय धर्मों से भी बहुत सारी बातें ली, खासकर जैन धर्म, बौद्ध धर्म, भगवत गीता। तो यहां मैं आपसे सिर्फ इतनी बात कहना चाह रहा हूं कि कार्ल मार्क्स की यदि बात की जाए, कार्ल मार्क्स को डिटेल में हम लोग फिर कभी एक और अलग सेशन लेके आएंगे, लेकिन तुलना की यदि बात की जाए तो चाहे वो सर्वोदय का सिद्धांत हो, चाहे वो ट्रस्टीशिप का सिद्धांत हो, चाहे वो सत्याग्रह का सिद्धांत हो, और इनकी तुलना कार्ल मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिक से किया जाए, ऐतिहासिक भौतिकवाद से किया जाए, कार्ल मार्क्स के समाज से, समाजवाद से किया जाए, तो एक ही बात सामने निकल के आती है, क्या कार्ल मार्क्स वर्ग संघर्ष को मान्यता दे देते हैं, क्लैश गांधी जी नहीं देते हैं। कार्ल मार्क्स अप्रत्यक्ष रूप से हिंसा को मान्यता देते हैं, गांधी जी नहीं देते हैं। कार्ल मार्क्स कहते हैं पूंजीपति जो भी कर रहा है वो मजदूरों के शोषण पर आधारित कहते हैं, गांधी जी कहते हैं नहीं। कार्ल मार्क्स कहते हैं पूंजीपति के द्वारा अतिरिक्त पूंजी जो कमाई जा रही है वो मजदूरों के शोषण का कम परिणाम है, गांधी जी कहते हैं नहीं। ये अतिरिक्त पूंजी पूंजी पूंजीपति के कौशल स्किल का परिणाम है। और यही कारण है कि कार्ल मार्क्स और गांधी जी की जो विचारधाराएं हैं वो विश्व में इतनी फेमस हुई कि एक तरफ तो गांधीवादी विचारधारा बन गई और एक तरफ जो है कार्ल मार्क्स की विचारधारा बन गई। कार्ल मार्क्स की विचारधारा प्रासंगिक रही और बहुत ज्यादा प्रासंगिक रही। उस पर हम केवल एक कार्ल मार्क्स का सेशन लेकर आएंगे जब जिसमें हम केवल कार्ल मार्क्स को फोकस करेंगे। लेकिन यहाँ चूंकि हम लोगों को दोनों की तुलना करनी थी, इसलिए हम कार्ल मार्क्स और महात्मा गांधी की कुछ महत्वपूर्ण बातों को आपके सामने लेकर आए। तो इस प्रकार से आपको ये याद रखना है कि कार्ल मार्क्स जो हैं, इन्होंने धर्म के ऊपर, राजनीति के ऊपर, ब्यूरोक्रेसी, नौकरशाही के ऊपर भी जो बातें कही, वो कहीं ना कहीं सारी बातें जो है वो एक प्रकार से यूरोप की परिस्थितियों को देखते हुए कहा, क्योंकि यूरोप में वो दौर था जब भारी औद्योगिकरण जो है, यानी उपनिवेशवाद, साम्राज्यवाद की होड़ में भारी औद्योगिकरण चालू हुआ और उसी भारी औद्योगिकरण का परिणाम था प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, आगे जाके अधिक से अधिक संसाधनों की होड़। पर भारत में तो ऐसी परिस्थितियां नहीं थी, भारत तो पहले से गुलाम था। तो ये भी एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि गांधी जी की जो उन्होंने जो सामाजिक आर्थिक परिस्थितियां वो भारत को देखकर बोली हैं। कार्ल मार्क्स ने जो परिस्थितियां बोली हैं वो यूरोप के समाज, यूरोप के समाज, यूरोप की व्यवस्थाओं को देख के बोली है। तो वहां पे पूंजीवाद बहुत चरम स्तर पे था, लेकिन फिर भी दोनों की विचारधाराओं में एक प्रकार से तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। दोनों की विचारधाराओं में कहीं ना कहीं हिंसा एक जो है बीच में लाइन जो है वो कहीं ना कहीं डिवाइड करती है। तो इतनी सारी बातों को आप लोगों को ध्यान में रखना है। यही कुछ बात जो है मैं महात्मा गांधी की आपके सामने लेके आया था और कार्ल मार्क्स की, Karl Marx Germany, Karl Marx Jena, ये सब बातें हम लोग कभी चर्चा करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर मिलते हैं। वंदे मातरम, भारत माता की जय।